Hello friend, welcome to Sher Singh blog. मेरे पास एक सिलेंडर है, वो भी घरेलू गैस 14 किलो 200 ग्राम का। ये जो सिलेंडर है सबके घरों में यूज होता है। माँ बहन, जो माताएं बहनें अपने किचन में, जो रसोई घर में सिलेंडर जो यूज करती हैं, 14 किलो 200 ग्राम वाला घरेलू गैस यूज करती हैं। तो मेरे हाथ में एक ठो Regulator है और ये Regulator इंडियन कंपनी का है। कोई भी कंपनी का आप ले सकते हैं, या इंडियन हो या भारत हो या एचपी का हो या हिंदुस्तान पेट्रोलियम का हो। साइज और जो भी इसका जो होता है फंक्शन एक ही होता है, एक ही वर्क करता है। तो मैं इस पर एक वीडियो बना रहा हूं और आप लोगों को मैं समझाने वाला हूं। स्पेशल वो महिलाओं के लिए जो घर में रहती हैं, जो बाहर कहीं नहीं जाती हैं, उनको समस्या आती है। जैसे कि उनके साथ यह समस्या आती है कि यदि गैस सिलेंडर में गैस ख़त्म हो जाए तो सिलेंडर को रिप्लेस किया जाए तो कैसे Regulator को लगाया जाए, लगाने का तरीका कैसे होता है और क्या होता है, उसको मैं लगा कर दिखाऊंगा। और सबसे पहले उनको केयर करने वाली बात एक ऐसी चीज़ है कि लगाने से पहले एक चीज़ को ध्यान देना ज़रूरी है। जैसे मैं इस चीज़ को मैं इस सिलेंडर पर और Regulator के सामने मैं दिखाकर आप लोग को समझाऊंगा और आप लोग इस वीडियो में ध्यान से देखें और सुनें। जो महिलाएं हैं या माता बहनें आपके घर में जो किचन में जो सिलेंडर यूज होता है, आपके साथ आप खुद से कॉन्फिडेंस के साथ में आप ये वर्क कर सकते हैं। और ये जो है वर्क आप अनडिपेंड हो और ख़ुद ही करें और ख़ुद से लगाएं। सबसे पहले मैं ये सिलेंडर है मेरे पास, इस सिलेंडर का कैप को खोल लेता हूँ। ये रस्सी को, जिसे आप सील लगा रहा था, रस्सी को प्लास्टिक को तोड़ने के बाद रस्सी को बाहर खींचे और ढक्कन को ऊपर कर दे, निकल जाएगा। और इसके बाद में जो ये Regulator है, Regulator को कैसे लगाएं, पहले आपको एक काम करना ज़रूरी है। जैसे कि मैं एक बार इस सिलेंडर को झुका रहा हूँ, झुकाने के बाद यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर ब्लैक कलर का एक वाल होता है, Regulator इसी के अंदर घुसता है और यहीं से इसका जो गैस का जो रिसाव होता है यहीं से निकल के जाता है। यदि इसमें दो लाइन है, दोनों लाइन में कोई भी कटिंग रहेगा तो यहाँ से गैस का लीकेज होगा। तो सबसे पहले आप घर में इस तरह का कोई भी टूल्स रखे होंगे, जैसे लगभग सभी महिलाएं इस तरह का चिमटी रखी रहती हैं, उनका पर्सनल चीज़ होता है, और यह स्क्रू ड्राइवर। तो ये किसी चीज़ से आप इस चीज़ को निकाल सकते हैं। ये बहुत नॉर्मल चीज़ है, ये छोटा स्क्रू ड्राइवर, ये चिमटी है। तो मैं क्या करूँगा, Regulator लगाना है तो सबसे पहले क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर से आपको वाल चेक कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पर वाल लगाएं किनारे पे, सबसे किनारे यहाँ पे जिसमें लगाया हूँ, और लगाने के बाद में थोड़ा सा इसको अंदर मूवमेंट करना है। जैसे मैं एक बार दबा कर दिखाना चाहूँगा, कुछ नहीं करना है, किनारे में थोड़ा सा इसको दबाकर और इसको वाल को बाहर ला देना है। ये बाहर मैं पकड़ लिया अंगूठे से थोड़ा सा, ये मेरे हाथ में है, मेरे हाथ में ये सिलेंडर का वाल है जो इस प्रकार का है, ब्लैक है। मैं एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इसमें दो किनारा होता है, दो लाइनिंग होता है, दो बॉर्डर होता है। जैसे यहाँ पे एक है और दूसरी साइड यहाँ पे है। ये कटना नहीं चाहिए। यदि आपका सिलेंडर में वाल का जो लाइनिंग कटा रहेगा या दोनों साइड में किसी तरह भी कटा रहेगा तो आपका रेगुलेटर से गैस लीकेज करेगा। तो यदि इस तरह का आप वाल लगाना चाहते हैं तो घर में कोई भी पुराना सिलेंडर खाली हो तो आप उसमें निकाल कर इसको रख लें या अपने गोदाम पे जाएं, एचपी गैस या इंडियन गैस का है या भारत का हो, आप इस गैस एजेंसी पर जाकर जो डिलीवरी मैन है उससे आप वाल ले लें। ये पाँच रुपये का आता है मामूली सा। तो इस तरह के एक आठ हो आप एक्स्ट्रा रख सकते हैं। और इस वाल को चेक करने के बाद पहले वाल देख लें, अन्यथा उसके बाद रेगुलेटर को चेक करके लगाएं। तो सबसे पहले इस वीडियो में मैं वाल को लगाना सिखाऊंगा। जैसे मेरे पास ये वाल है, इसको क्या करना है, बस एक बार इसको हाफ मोमेंट करना है, हाफ इसको फोल्ड करना है। जैसे मैं एक बार फोल्ड करके दिखाना चाहूँगा, जैसे ये फोल्ड हो गया। फोल्ड करने के बाद सेम इसी तरह मैं हाथ के ही माध्यम से मैं इसमें डाल दूंगा। जैसे यहाँ पे इस तरह मैं डाल देता हूँ। जैसे फिर यदि बिगड़ जाता है तो फिर से इसको मोड़िए और मोड़ने के बाद में इसको इसमें डाल देना है। दो बार तीन बार आप लोग करेंगे तो आप लोग को समझ में आ जाएगा कैसे वाल लगाया जाता है। ये लग गया और लगाने के बाद में थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर से इसको नीचे दबा देना है और किनारे किनारे गड्ढा रहता है उसमें इसको बैठा देना है। ये आराम से आप लोग वाल चेंज कर सकते हैं, जैसे मैं आप लोग को इस वीडियो में चेंज करके दिखा रहा हूँ। महिलाएं खुद से कर सकती हैं, अनडिपेंड हो सकती हैं, किसी का सहारा नहीं ले सकती हैं। ये पाँच रुपये का चीज़ लीकेज से बच सकते हैं, आप पुराना सिलेंडर से भी निकाल के लगा सकते हैं। अब चलते हैं आगे, आप लोग को मैं रेगुलेटर लगाने का तरीका बताऊंगा, क्या तरीका होता है। सबसे पहले यहाँ पे एक, एक प्लास्टिक का नीचे कैप दिया रहता है, जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे पांच ठो छर्रा रहता है, जो बॉल बोलते हैं, छर्रा है यहाँ पे स्टील कलर का प्लास्टिक का एक कैप, और यहाँ पे स्विच रहता और यहाँ पे पाइप लगता। तो मैं अभी पाइप नहीं लगाया हूँ। इसको क्या करना है, अप में अप और डाउन, ये काम करता है अप और डाउन। तो सीधे ही उसको ऊपर दबाना है। ऊपर दबाने के बाद में ये जो सिलेंडर है, पहले सबसे पहले दोनों हाथ में पकड़ना इस तरह, और इसको जो कैप है इसको ऊपर दबा लें। ऊपर दबाने के बाद सीधा नीचे रेगुलेटर को लगाएं, उसके बाद कैप को छोड़ दें नीचे।
ये जो कैप है नीचे होना चाहिए, तब जाकर सिलेंडर में लॉक होगा, तब उसके बाद आप गैस को यूज कर सकते हैं। फिर निकालना होगा तो कैप को ऊपर दबाइए, सीधा Regulator को बाहर निकाल लीजिए। तो इस तरह का ये काम करता है। खुद से महिलाएं इस कैप को ऊपर दबाएं और फिर से इसमें लगाएं दबाकर और नीचे छोड़ दें, ये लग जाएगा आसानी से। निकालना हो तो फिर ऊपर दबाइए और ऊपर ऐसे मोमेंट करें, निकल जाएगा। फिर एक बार मैं दिखाना चाहूँगा, ये जो कैप है इसको ऊपर दबाना है, ऊपर दबाकर ऊपर दबाकर रखे रहिए और नीचे दबाना है Regulator को, फिर उसको कैप को छोड़ देना, ये आसानी से लग जाएगा। उसके बाद आपका गैस ये स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरा सिलेंडर ये खाली है, इस पर वीडियो मैं बनाकर आप लोग को दिखा रहा हूँ, तो आपको जानकारी मिल जाएगी। तो मैं उम्मीद करूँगा हर महिलाएं अपने घर में इस तरह का समस्या का समाधान कर सकती हैं। और मेरा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, comment करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।